नमस्कार मेरे प्यारे छात्रों, अब हम यहाँ पर exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार से है। Solve the problems given in example 1। ठीक है, तो हमें जो एग्जाम्पल 1 है उसमें जो प्रॉब्लम्स दिए गए थे उनको क्या करना है, सॉल्व करना है। ठीक है, तो करते हैं हम। अब वो जो प्रॉब्लम्स थी वो मैं यहाँ पे लिख देता हूं, है ना, उसके बाद हम उसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो एग्जाम्पल 1 में दो प्रॉब्लम्स दी गई थी, है ना, तो हम वन बाय वन दोनों को क्या यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे जो पहला प्रॉब्लम था क्या था, John and Jeevanti together have 25 marbles both. Uh, both of them lost 5 marbles each and the product of the number of marbles they now have is 124. We would like to find out how many marbles they had to start with. ठीक है, तो क्वेश्चन इस प्रकार का है कि जॉन एंड जीवंती जो हैं, ठीक है, उन दोनों के पास कुल मिलाकर 45 मार्बल्स थे। ठीक है, और उन दोनों ने पांच पांच मार्बल्स खो दिए हैं, है ना। जब वो पांच पांच मार्बल्स खो देते हैं तो उसके बाद जो उनका गुणनफल होता है वो कितना होता है, 124 होता है, है ना। और हमें क्या करना है कि जो उनके पास प्रारंभ में मार्बल्स थे उनकी संख्या निकालनी है, उनकी संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है, तो इंग्लिश और हिंदी में भी हमको दोनों में समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन क्या है। ठीक है, चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। Let the number of John's marble is equal to x, अर्थात हम जो जॉन है उसके पास जो मार्बल्स है उनकी संख्या क्या मान रहे हैं, एक्स मान लेते हैं। और जो <clears throat> जीवंती होगी, जीवंती है उसके पास जो मार्बल्स की संख्या होगी वो क्या हो जाएगी, 45 माइनस एक्स। क्यों हो जाएगी, क्योंकि उसने हमको पहले ही दे दिया है क्वेश्चन में कि दोनों के पास मिलाकर कितने मार्बल्स हैं, 45 मार्बल्स है। तो अब सपोज जॉन के पास अगर मान लो एक्स मार्बल है तो जीवंती के पास कितने हो जाएंगे, X, forty five minus X marble हो जाएंगे। ठीक है, अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में? Both of them lost five marbles ठीक है? ईच दैट इज़ जो दोनों हैं, वो पाँच पाँच मार्बल्स क्या करते हैं? खो देते हैं, है ना? तो हम यहाँ पे लिखते हैं आफ्टर लॉसिंग फाइव मार्बल्स क्या होगा? अगर पहले जॉन के पास एक्स मार्बल थे तो अब कितने हो जाएँगे? एक्स माइनस फाइव हो जाएँगे। और अगर मान लो जानवी के पास सॉरी जीवंती के पास, जीवंती के पास अगर मान लो forty five minus x marble थे तो उसमें से हम क्या करेंगे अभी फाइव लेस कर देंगे, क्योंकि इसके पाँच जो मार्बल्स हैं वो क्या हैं, खो गए हैं, ठीक है? अर्थात number of John's marbles is equal to x minus five, number of Jeevanti's marbles is forty five minus x minus five, अर्थात दोनों में से क्या करा आपने, फाइव फाइव लेस कर दिए, माइनस कर दिए, क्योंकि दोनों फाइव फाइव मार्बल्स क्या कर दिया दोनों ने, लॉस कर दिया, खो दिया है, ठीक है। तो अब इसको हम इस पर दे दो forty five minus x minus five, तो ये हो जाएगा फोर्टी फाइव में से फाइव जाएँगे तो हो जाएगा फोर्टी माइनस एक्स, ठीक है। तो यहाँ तक हमें स्थिति समझ में आ रही है, है ना। अब आगे जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं हम, ठीक है। तो आगे जो क्वेश्चन में दे रखा है उन्होंने कि the product of number of marbles they now have is 124, अर्थात फाइव फाइव मार्बल्स खोने के बाद जो दोनों के पास मार्बल्स बचे हैं उनका प्रोडक्ट कितना हो रहा है, 124 हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं it is given that the product of marbles after losing is 124, ठीक है। हेंस अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, x minus five into forty minus x is equal to zero, ठीक है। अब इसी को हम थोड़ा सा आगे और सॉल्व करते हैं, तो x का मल्टीप्लाई इस 40 में करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास ये 40x, इस x का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, इस माइनस फोर फाइव का फोर्टी में करेंगे तो ये आएगा माइनस टू हंड्रेड, माइनस का इस माइनस में करेंगे तो हो जाएगा plus five x is equal to, sorry ये, ये प्रोडक्ट कितना आ रहा है 124, तो ये जीरो हमने जल्दी जल्दी में लिख दिया, ये क्या होना चाहिए यहाँ पर 124, ठीक है, है ना। तो ये हो जाएगा हमारे पास 124। <clears throat> बोल रहा था ना ये, it is given that the product of marbles after losing is 124, ठीक है। तो ये 124 अपन यहाँ पे लिख दिया, 124, ठीक है, इनका प्रोडक्ट है, है ना। तो अब आगे हम इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व कर लिया हमने यहाँ पे तक की जो स्टेप है, इसको हम आगे और सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास जो हो जाएगा ये forty x plus five x that is forty five x, ये हो जाएगा हमारे पास minus x square minus two hundred, और ये इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का one twenty four is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपको इक्वेशन समझ में आ गई होगी, है ना। इसको हम थोड़ा सा आगे और सॉल्व कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, इसमें दोनों साइड में क्या करते हैं, माइनस वन का मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि हमको एक्स स्क्वायर क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए। तो हम यहाँ क्या करते हैं, माइनस वन का मल्टी, मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों तरफ। तो हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, ठीक है। और ये फोर्टी फाइव एक्स जो है ये माइनस का हो जाएगा, तो माइनस फोर्टी फाइव एक्स, और ये टू हंड्रेड है, ये हो जाएगा प्लस का टू हंड्रेड, और ये माइनस का वन ट्वेंटी फोर है तो ये हो जाएगा हमारे पास प्लस का one twenty four is equal to zero. Zero में माइनस वन का मल्टीप्लाई करोगे तो वो जीरो ही आएगा, है ना। इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारे पास x square minus forty five x plus ये हो जाएगा हमारे पास two hundred and one twenty four that is three twenty four is equal to zero, ठीक है। उसके बाद जो सारा काम हमारे लिए आसान है, जो हम फैक्टराइजेशन मेथड से x की वैल्यूज निकालते थे वही हमको यहाँ पर निकालनी है, ठीक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है अर्थात वन, उसका मल्टीप्लाई करेंगे थ्री ट्वेंटी फोर से। तो वन का हम जब थ्री ट्वेंटी फोर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है थ्री ट्वेंटी फोर। अब हमें क्या करना है, इस थ्री ट्वेंटी फोर के ऐसे प्रोडक्ट करना है, ऐसे भागों में तोड़ना है उसको कि हमारे पास जो है प्रोडक्ट, दो संख्याओं का प्रोडक्ट तो क्या आ जाए, थ्री ट्वेंटी फोर आ जाए, और हमारे पास जो इनका सम है, यहाँ प्लस साइन है ना इसलिए सम, तो जो सम है वो फोर्टी फाइव आ जाए, ठीक है। तो चलिए ऐसी संख्या हम ढूंढते हैं।
दो किलोमीटर तो है।
तो हम यहाँ पर फैक्टर, ऐसे फैक्टर निकालने के लिए क्या करेंगे, 324 के हम फैक्टर कर लेते हैं। तो 2 से हम इसको डिवाइड करेंगे 324 को, तो 162 आएगा, फिर 2 से फिर डिवाइड करेंगे 81 आएगा, फिर 81 को हम क्या करेंगे 3 से डिवाइड करेंगे 27 आएगा, 3 से डिवाइड करेंगे 27 को तो 9 आएगा, 9 को हम डिवाइड करेंगे 3 से तो 3 आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने ये निकाल लिया। अब हम यहाँ क्या करते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो हमारे पास नंबर है, ठीक है, ये 2 का मल्टीप्लाई 2 से करेंगे तो 4 आ जाएगा, ठीक है। उस 4 का इस 3 से करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 4 3 जा 12, इस 12 का इस 3 के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 36। तो ये तो आ गया 36 और ये हो गया हमारे पास क्या, 9, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर 36 प्लस 9 हो रहा है हमारे पास 45, और 36 और 9 का जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 324 आएगा ही आएगा, क्योंकि ये तो इनके प्रोडक्ट हैं, है ना। चलिए, तो हम ये क्या करते हैं, ये जो हमारे पास 45 है इसको हम क्या करते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं 36 प्लस 9, ठीक है, x plus 324 is equal to zero. इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे हम यहाँ पर आगे, तो ये आ जाएगा x square minus thirty six x, ठीक है, माइनस का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस नाइन एक्स और ये आ जाएगा plus three twenty four is equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पर से हम क्या करेंगे, दो दो के पेयर बना लेंगे जैसा कि हम <coughs> पहले से करते आए हैं, है ना। यहाँ से एक्स कॉमन निकल रहा है, एक्स, एक्स हमको ऐसा दिख रहा है जो कॉमन हो सकता है, तो एक्स कॉमन निकाला हमने, तो यहाँ बचेगा हमारे पास एक्स माइनस थर्टी सिक्स, ठीक है, माइनस यहाँ से 9 अपने को कॉमन निकलता हुआ दिख रहा है तो 9 निकाल लिया हमने कॉमन, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स माइनस ये हो जाएगा thirty six is equal to zero. ये एक्स माइनस थर्टी सिक्स, ये एक्स माइनस थर्टी सिक्स दोनों एक जैसे नंबर्स हैं, इनको कॉमन ले सकते हैं हम। तो यहाँ से लिख दिया मैंने एक्स माइनस थर्टी सिक्स, ठीक है, अंदर आ जाएगा हमारे पास x minus nine is equal to zero. तो अब हमारे पास क्या होगा, ये होगा x minus thirty six is equal to zero और x minus nine is equal to zero, ठीक है। तो यहां से हमारे पास क्या हो जाएगा, x is equal to thirty six और x is equal to nine, ठीक है। तो अब ये दो दो नंबर्स आ रहे हैं हमारे पास, हम यहाँ पे देख लेंगे ये क्या है। अगर जॉन्स के पास, जॉन के पास 36 मार्बल हैं तो फिर जीवंती के पास कितने मार्बल होंगे पता लगाएंगे हम। और यदि मान लो जॉन के पास 9 मार्बल हैं तो जीवंती के पास कितने मार्बल होंगे ये भी पता लगाएंगे हम, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा इसको।
If the number of John's marbles is equal to 36, अर्थात ये जो x बराबर 36 आ रहा है ये जॉन के नंबर्स हैं, जॉन के मार्बल्स हैं, है ना, 36 है, ठीक है। Then the number of Jeevanti's marbles will be, क्या होगा हमारे पास, जीवंती के मार्बल्स कितना थे हमारे पास, 45 माइनस एक्स थे, है ना, तो ये हो जाएगा 45 minus 36 that is is equal to 9, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, जीवंती के मार्बल्स आ गए, है ना। अब इसी का <clears throat> बाद हम देखेंगे अगर जॉन के पास क्या हो, 9 मार्बल्स हो, तब जीवंती के पास कितने होंगे वो भी हम पता लगा लेते हैं, ठीक है। If the number of John's marbles is equal to 9, then the number of Jeevanti's marbles is equal to 45 minus x, that is 45 minus 9 is equal to 36। अर्थात यहाँ पर हो रहा है अगर जॉन के पास 36 मार्बल्स थे तो जीवंती के पास कितने थे, 9 थे, और यदि जॉन के पास 9 मार्बल्स थे तो जीवंती के पास कितने थे, 36 थे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये वाला प्रश्न यहाँ पर सॉल्व हो जाता है। प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ ही गया होगा, है ना। अतः इस वीडियो को आप लाइक अवश्य कर दें तथा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो कृपया चैनल भी सब्सक्राइब अवश्य कर लें। Thank you. तो हमारे पास जो क्वेश्चन सेकंड है, ठीक है, <clears throat> उसमें बोला गया था कि जो फर्स्ट एग्जाम्पल है उसकी प्रॉब्लम, उसके प्रॉब्लम्स को सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट वाला जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व कर ली है, है ना। अब यहाँ पर हम दूसरे नंबर का जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्या दे रखा, a cottage industry produce, produces a certain number of toys in a day, ठीक है। The cost of production of each toy in rupees was found to be 55 minus the number of toys produced in a day on a particular day. The total cost of production was rupees 750. Find out the number of toys produced on that day. <coughs> ठीक है, अर्थात कोई कुटीर उद्योग है, ठीक है, उसमें कुछ खिलौने बनाए जाते हैं, है ना। उन खिलौनों की जो कॉस्ट है, मतलब उसकी जो कीमत है, वो प्रत्येक जो टॉय है उनकी रुपीस में होती है, है ना। और <clears throat> अर्थात एक जो टॉय है उसकी कीमत जो है वो क्या होगी, जितने भी <clears throat> वहाँ पर खिलौने बनाए जा रहे हैं, ठीक है, उनको 55 में से माइनस करने पर जो आएगा वो क्या होगी, एक खिलौने की कीमत होगी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले तो a cottage industry produce a certain number of toys in a day. हम मान लेते हैं कि पर्टिकुलर डे पे किसी दिन जो है <clears throat> टॉय जो है वो एक्स टॉय बनाए जाते हैं। तो हम यहाँ पे लिखते हैं let the number of toys produced is equal to X. अर्थात क्या है कि किसी पर्टिकुलर दिन पे जो खिलौने बनाए जा रहे हैं उसकी संख्या हमने क्या करी, एक्स मान ली। ठीक है, ठीक है, therefore the cost of each toy is equal to 55 minus X. क्यों होगी, क्योंकि वो हमको यहाँ पे बोल रहा है क्या, the cost of production of each toy, ठीक है, each toy in rupees was found to be 55 minus the number of toys produced. तो नंबर ऑफ टॉयज प्रोड्यूस्ड हम क्या मान रहे थे, एक्स। ठीक है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, 55 में से माइनस करना पड़ेगा, 55 में से घटाना पड़ेगा। तो हमने इसको यहाँ पर घटा दिया है। ठीक है, अब वो बोल रहा है कि किसी पर्टिकुलर डे, ठीक है, the total cost of production was rupees seven fifty, find out the number of toys produced on that day. तो हम इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। वो तो बोल रहा है कि जो प्रोडक्शन है, <clears throat> ठीक है, वो कितना है टोटल, उसकी जो पूरी कॉस्ट जो आती है वो कितनी है, सेवन फिफ्टी है। ठीक है, यहां बोल रहा है क्या कि <clears throat> हमने यहां लिख दिया given that the cost of production seven fifty rupees. ठीक है, अर्थात क्या कि एक जो टॉय है उसकी कीमत कितनी है, 55 माइनस एक्स रुपीज, और टोटल कितने टॉय बना रहे हैं, एक्स बना रहे हैं, तो पूरों की कीमत जो होगी वो कितनी होगी, 750। तो एक की कीमत इतनी, तो एक्स की कितनी, वो है 750। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं क्या, hence 55 minus x is equal to, sorry, 55 minus x into x is equal to seven fifty. ठीक है, अब हम इसी को सॉल्व करेंगे। इक्वेशन हमारी बन चुकी है, है ना, सॉरी इक्वेशन हमारी आ चुकी है। अब इसको हम क्या करेंगे, आगे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, बड़ा आसान सा प्रश्न है ये तो।
ये 55 का x में मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 55x, इस x का इसमें करेंगे तो हो जाएगा minus x square is equal to seven fifty. ठीक है, अब हम इसको इधर लेके साइड लेके आ जाते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास 55x minus x square minus seven fifty is equal to zero. ठीक है, इसको हम आगे और सॉल्व कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस वन का मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों साइड में, तो ये एक्स स्क्वायर जो है ये हो जाएगा प्लस का एक्स स्क्वायर, और ये 55 जो है 55x ये हो जाएगा माइनस का 55x, और ये 75 है ये हो जाएगा प्लस का 75 is equal to zero. ठीक है, आगे एक्स, एक्स स्क्वायर के साथ में जो गुणा हो रहा है वो किसका हो रहा है, एक का हो रहा है, अर्थात एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है हमारे पास, एक है। उस वन का हम क्या करेंगे, 750 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा one into seven fifty is equal to seven fifty. ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, ऐसे दो भागों में तोड़ेंगे कि उन दो संख्याओं का जो गुणनफल है अर्थात जो प्रोडक्ट है वो 750 आ जाए और जो उनका, अ, उनको जोड़ने पर, ये प्लस साइन है यहाँ पर हमारे पास लास्ट में, तो प्लस साइन हो तो जोड़ने पर अर्थात प्लस करने पर, प्लस करने पर कितना आ जाए, 55 आ जाए। ठीक है, तो ऐसी संख्याएँ हम ढूंढते हैं। <clears throat> चलो, तो ऐसे नंबर्स ढूँढने के लिए हम क्या करते हैं, ये 750 है, ठीक है, तो हम यहाँ पर प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड जो है, ठीक है, गुणनखंड विधि से हम क्या करते हैं, ये वाले नंबर निकाल लेते हैं कि जिनको प्लस साइन है इसलिए जोड़ने पर 55 आ जाए, 55 आ जाए और गुणा करने पर 75 आ जाए। ठीक है, तो हमने क्या करा, 75 को सबसे पहले 2 से डिवाइड करा, 375 अपने को मिला, फिर उसको 3 से डिवाइड करा तो 125 आया, 5 से हम डिवाइड करेंगे तो 25 आएगा, 5 से फिर डिवाइड करेंगे तो 5 आएगा, 5 से फिर डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। तो इस प्रकार से हमें ये नंबर्स मिल गए हैं। ठीक है, अब इन्हीं को हम क्या करते हैं, आपस में मल्टीप्लाई करके देखते हैं और प्लस करके देखते हैं तो वो कौन से नंबर हैं, हम आसानी से खोज सकेंगे।
तो यहाँ पर है हमारे पास टू का मल्टीप्लाई करेंगे हम थ्री में, तो टू थ्री ज़ा सिक्स और सिक्स का फाइव में करेंगे, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो ये वाला जो हिस्सा है इतना, ठीक है, इसका प्रोडक्ट आ रहा है हमारे पास थर्टी और ये हमारे पास आ रहा है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये थर्टी और ये ट्वेंटी फाइव को अपन जोड़ते हैं तो क्या आता है, फिफ्टी फाइव आता है, है ना। थर्टी और ट्वेंटी फाइव को हम प्लस करते हैं तो क्या आता है हमारे पास, फिफ्टी फाइव आता है। और थर्टी में ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन फिफ्टी आएगा ही आएगा, क्योंकि ये तो इसके फैक्टर ही है, है ना। सेवेंटी फाइव का, सेवन फाइव जीरो का क्या ये हमारे पास फैक्टर है, है ना। तो इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं अब, क्या X square minus fifty five है, फिफ्टी फाइव को हम यहाँ पर लिख देते हैं thirty plus twenty five into X plus seven fifty is equal to zero, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिखते हैं हम एक्स स्क्वायर माइनस इस थर्टी का एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे हम तो हो जाएगा थर्टी एक्स और ये माइनस का इस प्लस में तो minus twenty five X plus ये आ जाएगा हमारे पास seven fifty is equal to zero, ठीक है। इसको थोड़ा और आगे सॉल्व करते हैं हम, तो ये दो दो <clears throat> टर्म्स के हम क्या करेंगे, पेयर बना लेते हैं, है ना, जोड़े बना लेते हैं। और यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स कॉमन निकालेंगे तो ये एक्स यहाँ से आ जाएगा कॉमन, तो ये अंदर बचेगा एक्स माइनस थर्टी और माइनस यहाँ से ट्वेंटी फाइव अपन कॉमन ले लेते हैं, तो ये ट्वेंटी फाइव हमने कॉमन लिया तो अंदर बचेगा एक्स माइनस थर्टी, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। तो ये इस प्रकार से हो जाएगा हमारे पास क्या, एक्स माइनस थर्टी और ये एक्स माइनस थर्टी, इसको हम बाहर कॉमन ले सकते हैं, तो ये एक्स माइनस थर्टी ये दोनों में टर्म्स में एक जैसा है, है ना, तो इसको हमने बाहर ले लिया कॉमन, तो क्या बचेगा हमारे पास, ये वाला एक्स बचेगा यहाँ और यहाँ से बचेगा ये minus twenty five is equal to zero, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या होगा यहाँ पर, X minus thirty is equal to zero और X minus twenty five is equal to zero, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ हमारे पास कि एक्स इज इक्वल टू आएगा हमारे पास थर्टी और एक्स बराबर आएगा, एक्स बराबर आएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि नंबर ऑफ टॉयज जो हैं वो या तो थर्टी होंगे या ट्वेंटी फाइव होंगे, ठीक है, आइदर दे थर्टी और ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
Hence the number of toys will be either 30 और 25। ठीक है, तो आशा करता हूं ये वाला प्रश्न भी आपको अच्छे से आसानी से समझ में आ गया होगा, है ना। कृपया इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, ठीक है, तथा अगर आप अपने मित्रों के साथ इसको शेयर करना चाहते हैं तो शेयर भी कर लें, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो कृपया इस वीडियो को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। ठीक है, थैंक यू।